नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। फिटकरी में कई औषधीय गुण पाए जाते हैं, साथ ही ये वास्तुशास्त्र की दृष्टि से भी इसे बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। ज्योतिष शास्त्र में फिटकरी के कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जिन्हें करने से व्यक्ति की किस्मत चमक सकती है। कोई पुरानी बीमारी हो या कोई व्यक्ति आर्थिक समस्या से गुजर रहा हो, फिटकरी सभी प्रकार की समस्याओं से लाभ दिला सकती है। वास्तुशास्त्र में ऐसे कई उपाय बताए गए हैं जिनके द्वारा व्यक्ति कई प्रकार के दोष से छुटकारा पा सकता है। वास्तुशास्त्र असल में हमारे जीवन को आसान बनाने की एक प्रणाली है। वास्तुशास्त्र में घर में ही प्रयोग होने वाली कई ऐसी चीजों के उपाय बताए गए हैं जिन्हें करने से नकारात्मकता के साथ साथ घर की कई समस्याएं दूर होती है। इन्हीं में से एक है फिटकरी, जिसके उपाय करने से व्यक्ति को कई तरह के लाभ मिलते हैं। फिटकरी से नकारात्मकता दूर हो जाती है। अगर आपके घर में नकारात्मकता व्याप्त हो गई है तो इसके लिए घर के किसी कोने में फिटकरी रख दें। ऐसा करने से देखते ही देखते आपको नकारात्मकता से छुटकारा मिलता है। साथ ही अगर आपके घर का वास्तु ठीक नहीं है तो इसके लिए आप फिटकरी को एक लाल कपड़े में बांधकर अपने रसोई घर में रख दें। ऐसा करने से वास्तु दोष दूर हो जाता है, साथ ही जीवन की कई परेशानियों से भी छुटकारा मिलता है। फिटकरी के उपाय से पति पत्नी में अनबन नहीं होती है। यदि बिना किसी वजह पति पत्नी के रिश्ते में दरार आ गई है या अनबन होती रहती है तो इसके लिए आप फिटकरी का यह उपाय कर सकते हैं। अपने बेडरूम की खिड़की के पास एक कटोरी में फिटकरी रख दें। ऐसा करने से पति पत्नी के संबंध मधुर होते हैं। फिटकरी के उपाय से घर में पैसों की तंगी नहीं होती है। अगर आपके घर में धन से जुड़ी कोई भी समस्या हो या किसी को धन की हानि झेलनी पड़ रही है तो उसे अपने पर्स में फिटकरी का एक छोटा सा टुकड़ा रखना चाहिए। ऐसा करने से कम पैसा खर्च होता है और घर में बरकत बनी रहती है। फिटकरी से स्वास्थ्य में मिलेगा लाभ। अगर किसी व्यक्ति के तबीयत बिगड़ती रहती है तो इसके लिए उसे बीमार व्यक्ति के सिर पर सात बार उल्टी दिशा में फिटकरी को घुमाकर बाहर फेंक दें। ऐसा करने से तबीयत में सुधार देखने को मिलता है। इसके साथ ही तकिया के नीचे फिटकरी का टुकड़ा रखकर सोने से बुरे सपने नहीं आते हैं। ऐसी ही जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।